हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए एसे के एक टॉपिक और हम लोग डिस्कस करेंगे ताकि आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिले। तो देखिए आज जो हम बेसिकली डिस्कस करने वाले हैं वो है आपका Freebie politics in India. ठीक है, freebie politics in India topic को डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रीज़न है एसे तो आएगा ही, आर्गूमेंट आने के बहुत चांसेस हैं। तो इस वीडियो में आपको इतना कंटेंट मिल जाएगा कि आपके एसे आए या आर्गूमेंट आए, दोनों ही आप आसानी से लिख सकते हैं। ठीक है, इससे पहले देखिए वीडियो में स्टार्ट करूँ, आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारे TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हैं, that is Ace Defence Exams. आप जाइए टेलीग्राम पर सर्च कीजिए, लिंक भी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, बट अगर आप सर्च करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो एस डिफेंस एग्जाम्स चैनल का नाम है, इस चैनल को अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। रीज़न है कि VISION IAS की लास्ट सिक्स मंथ्स की अगर हम बात करें तो जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके हम शॉर्ट नोट्स धीरे धीरे करके आपको प्रोवाइड करेंगे। तो अगर और बाकी नोटिफिकेशन और अपडेट ये सब भी मिलते रहते हैं, तो इस कारण से अगर आप इसको ज्वाइन कर लेते हैं तो ये आपके लिए हैंडी हो जाता है। अगर हम टॉपिक की बात करते हैं that is your freebie politics in India, इसका क्वेश्चन दूसरे प्रकार से भी आ सकता है। फॉर एग्जांपल लेट से क्वेश्चन आ जाता है कि are freebies, are freebies affecting, ठीक है, क्वेश्चन किसी प्रकार से आता है, कंटेंट को आपको यूज़ करना आना चाहिए, affecting the economic growth, economic growth for India. ठीक है, तो मान लेते हैं आपका टॉपिक यही आ जाता है कि are freebies affecting, are freebies affecting the economic growth for India, तो इसको आपको लिखने के लिए रेडी रहना होगा। ठीक है, तो किस तरह के इसको अप्रोच करेंगे उसे हम देखते हैं। एसे के पॉइंट ऑफ व्यू से बताएंगे, आर्गूमेंट में आपको कंटेंट मिल जाएगा, आप लिख लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो जैसा कि आपको पता होगा कि सबसे पहले आता है हमारा इंट्रो, फिर बॉडी और उसके बाद क्या आएगा, कंक्लूजन। ठीक है, मैंने आपको बता दिया था कि किस प्रकार से आपको कीवर्ड्स फाइंड करने हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब हर वीडियो में आपको पता चल ही जाएगा, that is your primary keyword, economic growth, affecting is your theme. ठीक है, अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं इंट्रो किस प्रकार से इसको अप्रोच करना था। ठीक है, अगर हम बात करते हैं सबसे पहले अगर हम इंट्रो की बात करते हैं तो इंट्रो में देखिए आपका एक पैरा बनेगा, उसके बाद बैकग्राउंड आता है। तो बैकग्राउंड इसमें हम यूज़ करेंगे तो आप हाफ से शुरू कर सकते हैं और उसके बाद फिर बैकग्राउंड लिखेंगे। यानी पहले आपका क्या आएगा, इंट्रो आ जाएगा, इंट्रो के बाद क्या आएगा आपका बैकग्राउंड आ जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप स्टार्ट करेंगे, पहले इंट्रो लिखेंगे, फिर बैकग्राउंड लिखेंगे, फिर हम बॉडी पार्ट पे आएंगे। तो पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि इंट्रो में क्या-क्या एलिमेंट्स आपको कवर करने हैं और बैकग्राउंड में।
इंट्रो बहुत ही सिंपल है, यूजुअली मैं प्रेफर करता हूँ इस तरह के में अगर आप कोई करंट इवेंट से शुरू कर दें, करंट सिनेरियो से शुरू कर दें, तो वो थोड़ा सा इम्पैक्टफुल रहता है। तो यहाँ पर आप बेसिकली जो है वो किससे स्टार्ट कर सकते हैं, तो आप स्टार्ट कर सकते हैं श्रीलंका के इकोनॉमिक क्राइसिस से। आप श्रीलंका के इकोनॉमिक क्राइसिस से जो चीज़ें सीखनी चाहिए उसको लिंक करते हुए आप इंडिया को लिंक कर देंगे कि जिस प्रकार से श्रीलंका में अगर आप देखते हैं तो श्रीलंका में Freebie politics के कारण इतना ज़्यादा डेप्ट हो गया कि वो अब उसको रिकवर नहीं कर सकते और इस कारण से वहाँ की इकनॉमी जो है वो कोलैप्स कर रही है। और बहुत सारे इकोनॉमिस्ट ने ऐसा कहा है कि इंडिया के भी कुछ स्टेट्स धीरे-धीरे उसी प्रकार से उस ट्रैप में फंसते चले जा रहे हैं, तो उस चीज़ को देखने की ज़रूरत है। इस तरह से आप श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस को इंडिया के साथ लिंक करते हुए सिर्फ दो से तीन लाइन में आप ब्रीफली बता देंगे, ठीक है, समझ आ गया। इसके बाद आता है बैकग्राउंड। बैकग्राउंड थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर हमें डिफाइन करना होगा कि what are freebies, freebies होते क्या हैं, यही तो पहले ही पता चले। तो आपको फ्रीबी का डेफिनेशन देना है। Freebie बेसिकली अगर आपको भी नहीं पता तो आप जान लें कि फ्रीबीज वो होती हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज़, आपको ये तो पता ही होगा कि that political parties जो हैं, पॉलिटिकल पार्टीज जब भी इलेक्शन होते हैं तो बहुत सारे अपनी मैनिफेस्टो लाते हैं और वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऑफर करते हैं। For example free electricity, water supply, monthly allowances देने की बात करते हैं अनएम्प्लॉयड लोगों को, डेली वेजेस की बात करते हैं वर्कर्स को, वुमेंस को, साथ साथ बहुत सारे गैजेट्स आपको पता होगा बांटे जाते हैं, लैपटॉप, स्मार्टफोन, ये सारे लोन वेवियर्स ये सब भी दिए जाते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के offers and different different types की चीज़ें दी जाती हैं और वो किन के पैसे से, because the expenditure that is being done, ये एक्सपेंडिचर जो की जाती है वो पब्लिक फंड से की जाती है। किसके फंड से की जाती है? पब्लिक फंड से। तो कहीं ना कहीं ये अपने आप में एक फिजिकल स्ट्रेस क्रिएट करता है किसी भी स्टेट के ऊपर, किसी भी कंट्री नेशन के ऊपर। तो इस चीज़ को आपको लिखना है, डिफाइन कर देना है सिंपल सा कि Freebie politics क्या है। देखिए चैनल पे अगर आप जुड़ जाते हैं एस डिफेंस एग्जाम पे तो वहाँ पर मैं आपको इसका पूरा पिक प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। अगर आप नोट नहीं भी कर पाए, मैं यहाँ अप्रोच की बात कर रहा हूँ क्योंकि ये अप्रोच Classes हैं, आपको समझना है अप्रोच किस प्रकार से करना है। तो आपको यहाँ क्लैरिटी मिल गई होगी कि when we are talking about the intro as well as our background. तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर इंट्रो और बैकग्राउंड की, तो इंट्रो में हम लोगों ने श्रीलंका के इकोनॉमिक क्राइसिस को लिंक कर दिया इंडिया के साथ, और बैकग्राउंड में हम लोगों ने फ्रीबीज़ को क्या कर दिया, डिफाइन कर दिया। अब उसके बाद हम आएंगे किस पे, बॉडी पार्ट पे। बॉडी पार्ट में देखिए बहुत सारे पैराज इसमें बन सकते हैं, आप चाहें तो इसे भी मल्टी डायमेंशनल बना सकते हैं, बट उतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना करते हुए मैं इसे थोड़ा सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड रखने की कोशिश करूँगा। मैं कोशिश करूँगा कि चार पैराज एट मैक्स में आपका चीज़ें कंप्लीट हो जाए। वैसे करने के लिए इसमें पाँच से छः पैराज भी बन सकते हैं, बट थोड़ा सा उतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं करेंगे, ईजी रखेंगे ताकि बिगनर्स भी आसानी से इसे लिख पाएँ।
तो चार पैराज आप बना सकते हैं। चार पैराज जब आप बनाएंगे तो चार पैराज में क्या-क्या कंटेंट के बेसिस पर वो चार पैराज बनेंगे। पहला तो हम रीजंस की ही बात कर लेंगे, ठीक है, और ख़ासकर रीजंस किस फेवर में, तो reasons for the rise of freebie culture in India as general भी, और साथ-साथ इलेक्शन के टाइम पे क्यों बढ़ता है उसके ऊपर भी हम बात कर लेंगे। यानी रीजंस क्या है, Freebie कल्चर भारत में बढ़ क्यों रहा है, उसको रीजंस को आपको बताने होंगे। सेकंड, आप कुछ इसके फेवर में पॉइंट लिख देंगे, ठीक है, उसके बाद आप इसके कुछ अगेंस्ट में पॉइंट लिखेंगे, और यहीं से आपका जो है वो कंटेंट प्रिपेयर होता है आर्गूमेंट के लिए। जब आपका एग्ज़ाम में आर्गूमेंट आता है तो आप जो यहाँ पर श्रीलंका और इंडिया को लिंक करते हैं, इसी जो श्रीलंका और इंडिया को जो लिंक कर रहे हैं यही आपका इंट्रो बनता है, और उसके बाद डायरेक्ट आप आ जाते हैं कहाँ पर, arguments in favour and arguments in against पर। सिंपल। तो आर्गूमेंट भी आएगा तो भी आपके पास कंटेंट यहीं से हो जाएगा, ऐसे भी रहेगा तो भी यहीं से आपका हो जाएगा। इसके बाद लास्ट में हमारा आएगा स्टेप्स, ठीक है, स्टेप्स क्या लिए जाने चाहिए। तो अगर मैं मानूँ तो यहाँ पर रीजंस तीन चार, तीन चार आप फेवर में पॉइंट दे सकते हैं, तीन चार अगेंस्ट में दे सकते हैं, और स्टेप भी तीन चार बता देंगे तो आपका काम हो जाएगा। लास्ट में एक फ्यूचरिस्टिक कंक्लूजन आ जाएगा, आपका एसे फुल फ्लेज कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ सवाल उठता है कि हमें पहले रीजंस में लिखने क्या होंगे। बहुत ही सिंपल सिंपल अगर हम रीजंस लिखेंगे तो वो ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। तो अगर हम रीजंस की बात करते हैं तो रीजंस क्या हो सकते हैं। रीजंस में पहला and the foremost important reason हो सकता है concealment, concealment of actual performance. ये इसका मतलब क्या है आप समझे कि अगर आप देखते हैं कि कोई भी government if they are in power, ठीक है, तो क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें जो उनको करनी थी, यानी उनका जो एक्चुअल परफॉर्मेंस था उसे छुपाने के लिए वो इस प्रकार की क्या फ्रीबीज ऑफर करते हैं ताकि वो आगे क्या कर सके, वोट सीक कर पाएँ, ठीक है, टू ल्यूर वोट। तो इसलिए concealment of the actual performance, actual performance अगर नहीं है, डेवलपमेंट में उतना फोकस नहीं किया उन्होंने, तो इस तरह की चीज़ें करते हैं। सेकंड अगर हम बात करें तो इंडिया में अगर आप देखेंगे तो इंडिया में एक मायोपिक ओपिनियन देखने के लिए मिलती है। मायोपिक ओपिनियन ये आप अपने साथ भी देख सकते हैं, आ, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। मायोपिक ओपिनियन ऑफ मासेस ये एक इंपॉर्टेंट है। मायोपिक ओपिनियन का मतलब क्या होता है? मायोपिक ओपिनियन का मतलब होता है short term vision, short term benefits देखते हैं। तो इंडिया में अगर आप वोटर्स को देखते हैं तो दे रिएक्ट, इंडिया में अगर आप देखेंगे तो जो वोटर्स हैं they react on short term freebies. Short term freebies अगर उन्हें मिलती हैं तो वो देखिए लॉन्ग टर्म क्या है आपका डेवलपमेंट, डेवलपमेंट पे वो फोकस नहीं करते हैं, और जो उनको शॉर्ट टर्म फ्रीबीज मान लेते हैं स्मार्टफोन मिल गया, लैपटॉप्स मिल गए, ठीक है, पैसे मिल गए, तो वहाँ पर वो वोट कर देते हैं। तो इस प्रकार से इस ये भी एक रीज़न है जिस कारण से आपका होता है। तो क्या हो गया आपका concealment of actual performance, myopic opinion of masses. Short short अगर आप लिखेंगे तो आप समझ सकते हैं, ठीक है।
एक और अगर आप लिखना चाहें तो थर्ड ये भी लिख सकते हैं कि क्रिमिनलाइजेशन, आप इस पर डाटा भी दे सकते हैं क्रिमिनलाइजेशन पे, तो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स पे भी आप लिख सकते हैं कि क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स में क्या होता है, बेसिकली जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर लिकर, मनी, गुड्स ये सारे प्रोवाइड करते हैं टू ल्योर वोटर्स, राइट। तो ये इस तरह प्रकार से आप जो है कुछ रीजंस रख सकते हैं। फिर अगर हम बात कर लें फेवर्स, फेवर में क्या-क्या पॉइंट हो सकती हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं फ्रीबीज़ के कुछ इकोनॉमिक ग्रोथ में डेफिनेटली कंट्रीब्यूशन हो सकते हैं, यानी इंडिया के इकोनॉमिक ग्रोथ में। अब क्योंकि हम आ चुके हैं बेसिकली थीम पर, ठीक है, कि are freebies affecting the economic growth of India, तो उसमें आप बताएंगे इकोनॉमिक ग्रोथ में थोड़ा सा ये फेवरेबल भी होता है, ऑल्दो ज़्यादा फेवरेबल नहीं होता बट फेवरेबल भी होता है। जैसे कि पहला अगर आप चाहें तो आप ये लिख सकते हैं कि it facilitate growth, growth facilitate करता है। कैसे? जैसे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो सिस्टम है, या एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम है, या एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है, हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही है, फ्री में इलेक्ट्रिसिटी दी जा रही है, वाटर सप्लाई दी जा रही है, तो ये कहीं ना कहीं क्या करती है, बेनिफिट प्रोवाइड कराती है। इसके अलावा आप डीपीएसपी का भी एक एग्जाम्पल दे सकते हैं। डीपीएसपी यानी कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 39 बी को बता सकते हैं, जहां पर वेलफेयर स्टेट की बात कही गई है। यहाँ पर आप ये बता सकते हैं कि किस प्रकार से वहाँ पर बात की गई है welfare of poor and downtrodden, ठीक है। इसके अलावा आप इंडस्ट्री के बात कर सकते हैं कि इट बूस्ट दी इंडस्ट्री, किस प्रकार से, जैसे वुमेंस हैं, तमिलनाडु और बिहार का आप एग्जांपल दे सकते हैं कि वहाँ पर जो वुमेंस हैं उन्हें स्विंग मशीन यानी सिलाई की मशीन जो है वो दी जाती है, साइकिल्स दी जाती है, तो वो कहीं ना कहीं उसको वो फिर बाद में यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। अपने जो भी छोटे मोटे स्केल पे जो करते हैं या कुछ ऐसे एम एस एम ई में कुछ कर रहे हैं तो वहाँ पर इसे यूज़ करते हैं। कहीं ना कहीं ये जो है वो इनइक्वालिटी को कम करने के लिए, ग्लेयरिंग इनइक्वालिटी इन सोसाइटी को भी कम करने की कोशिश करती है, ठीक है, यानी उसमें कंट्रीब्यूट करती है। इनइक्वालिटीज़ के लिए भी आप डाटा दे सकते हैं कि इंडिया में इनइक्वालिटी कितना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट जो रिपोर्ट्स हैं यूनाइटेड नेशंस के भी, वो भी आप दे सकते हैं। इसके अलावा देखिए ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको मेंशन करना चाहिए कि it also helps as a cushion, ठीक है, cushion in cushion during emergency, ठीक है, इमरजेंसी के टाइम पर जो है ये कुशन के रूप में वर्क करता है। अगर आप देखेंगे पेंडेमिक के टाइम पे freebies were very much handy for the people, तो वहाँ पर वो कहीं ना कहीं हैंडी थे लोगों के लिए, क्योंकि जब इमरजेंसी सिचुएशन में है आप अपने जैसे फॉर एग्जांपल जो स्ट्रीट वर्कर्स हैं या फिर कोई भी स्ट्रीट वर्कर्स को ही जैसे पीएम स्वनिधि स्कीम के अंतर्गत बहुत सारे लोन्स ये सारी की बात हुई थी। फिर बहुत सारे डिफरेंट सेक्टर में लोन वेवियर थोड़े हद तक दिए जा रहे थे, बहुत जगह सब्सिडीज़ भी दिए। सब्सिडीज़ थोड़े डिफरेंट होते हैं, फ्रीबीज़ को आप सब्सिडी से लिंक ना करें, subsidies are totally different, freebies different है, ठीक है। तो ये चीज़ है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं सोशल स्टेबिलिटी में ये मदद करती है, इकोनॉमिक पुश में मदद करती है। तो ये सारे काफ़ी पॉइंट्स हैं जिसमें से आपको सिर्फ तीन चार लिखने हैं, ज़्यादा नहीं लिखने, कोई स्कोप नहीं होता, बहुत ही कम आपके पास स्कोप होता है। आप समझ सकते हैं आपको सब कुछ लिखना है, इंट्रो लिखना है, बैकग्राउंड लिखना है, उसके बाद रीजंस लिखने हैं, फेवर्स में पॉइंट लिखना है, अगेंस्ट में लिखना है, स्टेप्स लिखने हैं, कंक्लूजन लिखना है, और इसके लिए सिर्फ आपके पास थ्री हंड्रेड वर्ड्स हैं। थोड़ा थोड़ा आप सारा कुछ लिखेंगे ताकि मल्टी डायमेंशनल आपका ऐसे बन पाए। अब आते हैं अगेंस्ट में। अगेंस्ट में तो काफ़ी पॉइंट्स हो जाएंगे, बट तीन चार जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे वो आप लिख सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को क्या करता है, वॉयलेट करता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप इरेशनल फ्रीबीज दे रहे हैं, फॉर एग्जांपल जो कि पब्लिक पर्पस के लिए नहीं है, ठीक है, और आप किसके पैसे से दे रहे हैं, तो पब्लिक फंड के पैसे से दे रहे हैं, वो भी खासकर इलेक्शन से पहले। तो कहीं ना कहीं ये आर्टिकल 14 that is right to equality, उसको आप कहीं ना कहीं हिंडर कर रहे हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप अगर आप देखेंगे 162 आर्टिकल को या 266 क्लॉज 3 को, या फिर अगर आप बात करें 283 को, ठीक है, ये सारे आर्टिकल्स आप पढ़ सकते हैं। ये सभी आर्टिकल्स को क्या है, आप वॉयलेट कर रहे हैं। इसके अलावा यहीं से आप लिंक करता हुआ ये भी लिख सकते हैं कि it also discourages honest tax payers, ठीक है। ये क्या करता है, डिस्करेज करता है कि नहीं ऑनेस्ट टैक्स पेयर्स को, बिकॉज आप उनके पैसे को डिफरेंट जगह पे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या, यहीं पर आप इसको इस प्रकार से भी थोड़ा सा लिंक करके अगर लिखना चाह रहे थे तो आप ये लिख सकते हैं कि it is also considered to be the burden on public exchequers, ठीक है, पब्लिक एक्सचेकर्स। तो ये बात आप लिख सकते हैं। फिर second the most important point, देखिए पहला कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को वायलेट करता है ये लिखना है, उसके साथ लिंक करते हुए आप ये लिख देंगे कि discourages the honest tax payers, थोड़ा सा इस प्रकार से लिख सकते हैं कि बर्डन ऑन पब्लिक एक्सचेकर्स। और इसके बाद आपको लिखना होगा कि it undermines the spirit of democracy, या फिर आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं कि it is against the free and fair election, free and fair election के अगेंस्ट में, undermines the spirit of democracy, democracy के अगेंस्ट है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन के अगेंस्ट है। इसमें आप समझ सकते हैं, अगर मान लेते हैं लेट से जिस पार्टी के पास ज़्यादा पैसे हैं, ज़्यादा फंड्स हैं, वो ज़्यादा फ्रीबीज ऑफर कर सकते हैं, तो ये क्या है, अगेंस्ट है फ्री एंड फेयर इलेक्शन के, ठीक है। बहुत बार ऐसा देखने के लिए मिलता है कि इसमें वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज देखने के लिए मिलती है। वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज किस प्रकार से, लेट से आपको कोई भी चीज़ फ्री मिलती है तो फिर आप उस चीज़ को ऑनर नहीं करते हैं। फॉर एग्जांपल ये कोर्सेज ये फ्री में मिल रही है, अगर इसे हम पेड करते हैं या किसी इंस्टीट्यूट के साथ कोलैबोरेट करके इसे लाते हैं तो उसमें ज़्यादा आपको होता कि आप पे किए हैं इसके लिए, ठीक है। तो वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज देखने के लिए मिलती है कि इलेक्ट्रिसिटी की बात कर लें, वाटर की बात कर लें, और वाटर जब फ्री मिलता है तो आप उसे बहुत ज़्यादा वेस्ट करते हैं। इसके अलावा वोट बैंक पॉलिटिक्स भी आप लिख सकते थे, ठीक है। फाइनेंशियल फिजिकल स्ट्रेस होता है, स्ट्रेस होता है, कंट्रीज़ के ऊपर। तो इस प्रकार से आप इन चीज़ों को मेंशन करके लिख सकते थे, ठीक है। अगेंस्ट में काफ़ी पॉइंट्स हो जाते हैं वैसे। इसके बाद आते हैं स्टेप्स पे। स्टेप्स में भी तीन चार अच्छे जो हैं वो लिख सकते हैं, जैसे कि आप बात कर सकते हैं कि to strengthen the internal party democracy और to, to strengthen the internal party democracy, ठीक है। इसका मतलब क्या, ये देखिए ये दो वे में आपका मदद करने वाला है। पहला कि अगर आप इंटरनल पार्टी डेमोक्रेसी स्ट्रेंथन करते हैं तो जो वो प्रॉमिस करते हैं वो डेवलपमेंट का प्रॉमिस कर सकते हैं, फ्रीबीज़ का नहीं। They will not offer freebies, they will promise that okay हम पावर में आएँगे, हम डेवलपमेंट करेंगे, हम रोड कनेक्टिविटी बढ़ाएँगे, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ देंगे, एमएसएमई को स्ट्रेंथन करेंगे, तो डेवलपमेंट फोकस होगा। सेकेंड, अगर आप इंटरनल पार्टी डेमोक्रेसी को करते हैं तो क्रिमिनलाइजेशन कहीं ना कहीं जो पॉलिटिक्स में है वो कम हो जाती है। इसके अलावा आप बात कर सकते हैं कि इलेक्शन कमीशन को थोड़ा सा स्ट्रेंथन करने के लिए, यानी इलेक्शन कमीशन को थोड़े से ग्रेटर पावर देने के लिए, ताकि वो डी रजिस्टर कर पाएँ क्या पॉलिटिकल पार्टीज़ को, ठीक है, या फिर पावर ऑफ कंटेम्प्ट को। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो आप ये भी लिख सकते हैं कि मद्रास हाई कोर्ट की जो एक हियरिंग है 2021 में ही आई थी, उन्होंने एडवाइस किया था कि गवर्नमेंट को जो मनी है उसे डेवलपमेंट में, जॉब क्रिएशन में यूज़ करना चाहिए, जो फ्री भी मनी है, <coughs> रैदर देन कि इस तरह से चीज़ों को देने के लिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें तो हैं, लेकिन लास्ट एंड फोरमोस्ट इंपॉर्टेंट, इसे आपको स्पेशल मेंशन के साथ देना होगा कि जो इरेडिकेशन है किसका, फ्रीबी कल्चर का, eradication of unnecessary freebie culture, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, attitudinal change in masses, attitudinal, attitudinal change in masses. ये ज़रूरी है कि एटीट्यूडनल चेंज आए क्या मासेस के अंदर, और ये कब आ सकता है, जब आप मोरल एजुकेशन प्रोवाइड कराते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है, फॉर एग्जांपल आपको फ्रीबी ऑफर किए जा रहे हैं और लेट से आप फिर भी फोकस कर रहे हैं कि आप वोट उसी अनुसार से करेंगे जिस अनुसार से किसी ने वर्क किया है, आप उससे ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं होंगे फ्रीबी से। तो वो कब हो सकता है, जब तक आपके अंदर एक एटीट्यूडनल चेंज नहीं आएगा तब तक। और ये कभी भी सक्सेस नहीं हो सकता जब तक आपके अंदर क्या है, एटीट्यूडनल चेंजेस ना आए। इसके लिए हमें क्या चाहिए, रोबोस्ट मोरल एजुकेशन चाहिए, हर लेवल पे चाहिए, प्राइमरी पे चाहिए, सेकेंडरी पे चाहिए, सीनियर सेकेंडरी पे चाहिए, ठीक है। और ये कैसे हो सकता है, इसमें आप ये भी लिख सकते हैं कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में इसकी बात हुई थी मोरल एजुकेशन की, तो उसे स्ट्रिक्टली इंप्लीमेंट करने से ये चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। इसके बाद एट लास्ट आप एक फ्यूचरिस्टिक सा कंक्लूजन दे सकते हैं। फ्यूचरिस्टिक कंक्लूजन में आप फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के फिफ्टींथ फाइनेंस, देखिए पहले आप ये ऐसे करके भी लिख सकते हैं कि जो Freebie कल्चर है वो काफ़ी टाइम से चलता आ रहा है, इसका एक डेट्रीमेंटल इफेक्ट है, इस टाइप से आप लिख सकते हैं। फिर आप फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के जो चेयरपर्सन हैं एन के सिंह, उनका एक स्टेटमेंट दे सकते हैं कि हाउ द रेस, मैं आपको पूरा स्टेटमेंट लिख देता हूँ ताकि अगर कोई नोट करना चाहे तो वो नोट कर सकता है कि how the race to provide freebies, to provide freebies to voter could quick, could be a quick path to physical disaster. ठीक है, तो ये आप लिख सकते हैं। ये स्टेटमेंट है एन के सिंह का, जहाँ पे उन्होंने कहा कि how the race to provide freebies to the voter could be a quick path to physical disaster for any country as well as for India. तो इंडिया स्पेसिफिक पे आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप लिखते हैं तो ये काफ़ी हैंडी हो जाता है। बाकी अगर आपको नोट्स ये सारी चीज़ें चाहिए तो आप टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल का नाम है एस डिफेंस एग्ज़ाम्स। टेलीग्राम पे जाएं और सर्च करें एस डिफेंस एग्ज़ाम्स, आपको चैनल मिल जाएगा, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसी तरह के वीडियोस आगे भी आते रहेंगे। So thank you and have a nice day.